तो hello friends, welcome to Tech HM YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अपना Income Certificate kaise bana सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको income certificate kaise बनाया जाता है उसकी पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखना और स्किप मत करना। यहाँ पर मैं आपको पूरे डिटेल में समझाने वाला हूँ कि आप income certificate kaise बनवा सकते हैं। ये मैं आपको यहाँ पर हरियाणा का income certificate kaise बनाया जाता है वो यहाँ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो पे बने रहिए। लेकिन फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाली ऐसी और भी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इस वाली वेबसाइट पर आ जाना है। तो फ्रेंड्स, इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको सरल हरियाणा की वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे लॉगिन वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आपने अपनी आईडी बना रखी है तो आपको यहाँ पर साइन इन वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी डालकर और यहाँ पर पासवर्ड डालकर अपनी आईडी को यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। अगर आपकी आईडी नहीं बनी हुई है तो आपको यहाँ पर नीचे न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन हेयर का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करके आईडी बना, बना लेते हैं। इस पर क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको रजिस्ट्रेशन की एक परफॉर्मा देखने को मिल जाता है, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना फुल नेम है जो उसे डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी है जो उसे यहाँ पर डाल देनी है। Then आपको मोबाइल नंबर अपना यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड है जो यहाँ पर क्रिएट करना है। पासवर्ड आपको आठ से लेके पंद्रह करेक्टर तक आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड लगाना है, जिसमें एक, जिसमें आपको यहाँ पर स्पेशल करेक्टर और अल्फ़ाबेट और यहाँ पर न्यूमेरिकल करेक्टर आपको ये लगाना है। नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर इस वाले कॉलम में अपना यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके यहाँ पर स्टेट आ जाएंगे, उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। Then आपको इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा फिल हो जाने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, उसमें आपको यहाँ पर ओटीपी फिल कर देना है। Then आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। ओटीपी डाल देने के बाद आपकी आईडी है जो वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद आपको दोबारा से लॉगिन वाले पेज पर आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन वाले पेज पर आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर साइन हेयर वाले ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपने जो भी ईमेल आईडी दी थी उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। Then आपको जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था उसे यहाँ पर डाल देना है और कैप्चा को यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा फिल कर देने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही आपकी आईडी है जो वो लॉगिन हो जाएगी।
आईडी लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको अपनी आईडी है जो वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपकी आईडी है जो वो लॉगिन हो चुकी है। आईडी लॉगिन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर साइड में इधर आप आओगे तो आपको यहाँ पर मेनू का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मेनू के ऑप्शन के अंदर आपको नीचे तीन ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इनमें से आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर सर्विस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई फॉर सर्विसेज पे जब भी जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर व्यू ऑल सर्विस वाला ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको सभी सर्विसेज हैं जो यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आज हम income certificate बनाना सीख रहे हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो सर्च वाले ऑप्शन में आपको यहाँ पर आ जाना है। तो यहाँ पर सर्च वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। सर्च वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको इनकम, यहाँ पर आपको इनकम यहाँ पर डाल देना है। इनकम जैसे ही आप यहाँ पर डालोगे तो आपके सामने यहाँ पर इनकम की जो टैब्स है वो यहाँ पर आपको ओपन हो जाएगी। उसके बाद जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर इनकम वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको income certificate वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। Income certificate वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर आपकी पहचान आईडी यहाँ पर डालने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपके पास विकल्प चुनने का ऑप्शन आ रहा है, जिसमें आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जहाँ जिसमें सबसे पहला है कि I have family ID. क्या आपके पास फैमिली आईडी है तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वरना आप नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर सकते हैं। अगर आप अपनी फैमिली आईडी भूल गए हैं तो आप यहाँ पर नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। वैसे तो हम सबके पास यहाँ पर फैमिली आईडी होती है, तो हमें सबसे पहले ऊपर वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर इस वाले कॉलम में आपको अपनी फैमिली आईडी है जो उसे यहाँ पर डाल देनी है। जो भी आपकी यहाँ पर फैमिली आईडी है उसे आपको यहाँ पर डाल देनी है। फैमिली आईडी का नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। Then आपको नीचे आ जाना है। नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, click here to fetch family ID data. तो यहाँ पर आप फैमिली आईडी डाटा को फैक्च करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक यहाँ पर ऑप्शन है जो वो शो हो जाता है मेंबर डिटेल का। तो यहाँ पर आपको इस वाले कॉलम में क्लिक करके अब आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर हैं वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके साथ आपके परिवार में जितने भी फैमिली में जितने भी मेंबर हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे, या फिर जो आपकी फैमिली आईडी में मेंबर जुड़े हुए हैं वो आपके सामने यहाँ पर शो हो जाएंगे। इसके बाद आपको इनमें से जिसका भी फैमिली आईडी में income certificate बनाना है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जो फैमिली आईडी के अंदर आपने मोबाइल नंबर रजिस्टर करवाया है उस मोबाइल पर आपका एक ओटीपी है जो वो सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर नीचे ओटीपी एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में आकर आपको यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए हमारा यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, हमने यहाँ पर ओटीपी को डाल दिया है। ओटीपी डाल देने के बाद आपको click here to verify OTP वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपकी फैमिली आईडी की जो जिस भी मेंबर को आपने सेलेक्ट किया है उसकी सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है जिसमें आपको आपसे ये सर्टिफिकेट की डिटेल्स यहाँ पर पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको एब्सोल्यूट इनकम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एब्सोल्यूट इनकम वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर आपकी इनकम है जो वो जितनी आपने फैमिली आईडी में वेरीफाइड इनकम करवा रखी है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है टाइप ऑफ सर्टिफिकेट। तो आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन है जो वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर income for education purpose, income for other than education purpose और income for scholarship scheme and scholarship scheme under Har Chakravarti portal. तो यहाँ पर आपको जिस भी काम के लिए अपना income certificate बनवाना है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम education other than education purpose के लिए बना रहे हैं तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर जैसे आपने जो एब्सोल्यूट इनकम डाली थी तो यहाँ पर इनकी फैमिली आईडी के अंदर जो भी आपकी इनकम है वो यहाँ पर शो हो गई है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर लोकेशन डिटेल आपकी यहाँ पर डालनी पड़ेगी। यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर सेलेक्ट रहने वाला है, तहसील आपको यहाँ पर सेलेक्ट रहने वाली है। यहाँ पर आपको एरिया चूज़ कर लेना है। एरिया को आपको यहाँ पर अर्बन या रूरल आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना शहर और सिटी यहाँ पर चूज़ कर लेनी है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पर काफ़ी सारे शहर आपके यहाँ पर आ जाएंगे। उसको आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है जैसा कि हमने यहाँ पर कर लिया है। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। जैसा ही आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर I agree वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक टिक कर देना है। टिक करने के बाद आप थोड़ा, आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर एक वेरिफिकेशन कोड या फिर कैप्चा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इस पर आपको यहाँ पर इसको आपको इस वाले कॉलम में आपको एंटर कर देना है। कैप्चा फिल कर देने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर सबमिट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है। सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहाँ पर आपकी जो application reference number, draft reference number आपका यहाँ पर आ जाएगा और आपका यहाँ पर सारा फॉर्म है जो वो आ जाएगा। यहाँ पर आपको इसमें कोई भी फॉर्म में गलती लगती है तो यहाँ पर आप इसे चेक कर सकते हैं और अगर आपको उसे करेक्ट करना है तो आप यहाँ पर एडिट वाले ऑप्शन पर जाकर उसे सही भी कर सकते हैं। अगर आपने उसमें कोई भी गलती लगती है तो पीछे जाकर आप सही कर सकते हैं, वरना आप यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपका जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है वो यहाँ पर आपका आ जाएगा। यहाँ पर आपके एक्नॉलेजमेंट नंबर आ जाएगा और आपकी जो आपकी सारी फैमिली की यहाँ पर डिटेल आ जाएगी। ये आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर अपना अपने पास रख लेना है, या फिर आप इसे प्रिंट करके रख सकते हैं, या फिर एक्सपोर्ट टू पीडीएफ करके अपने कंप्यूटर में आप यहाँ पर रख सकते हैं। इसे आप अपने पास सेव करके रख लीजिए। इस इतना काम करते ही आपका income certificate का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर लग चुकी है। उसके बाद आपको यहाँ पर आईडी को लॉग आउट कर देना है। आईडी लॉग आउट कर देने के बाद आपको यहाँ पर दो से तीन घंटे का यहाँ पर वेट करना है। दो से तीन आवर का जब आप यहाँ पर वेट करोगे तो उसके बाद दोबारा से आपको इस वाली वेबसाइट पर आ जाना है और अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है। आईडी लॉगिन कर लेने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पर व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन है जो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, track application status, view incomplete application और री वेरीफाइड पेमेंट वाला। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है जहाँ पर आपको आपकी डेट है जो वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जिस डेट पर आपने अपना जो फॉर्म बनाया है उस डेट को आप यहाँ पर चूज़ कर लीजिए। Then आपको गेट डाटा वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। गेट डाटा पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके जो income certificate आपने यहाँ पर क्रिएट किया था वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको उस डेट के अंदर आपका income certificate यहाँ पर आ जाएगा, आपका रेफरेंस नंबर यहाँ पर आ गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर करंट स्टेटस के अंदर आपको अंडर प्रोसेस की यहाँ पर स्टेटस शो हो रहा है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका जो income certificate है वो अभी यहाँ पर प्रोसेसिंग में चल रहा है। तो आप यहाँ पर 10 मिनट का या फिर एक दो घंटे का यहाँ पर आप वेट कर सकते हैं। कभी-कभी तो जो income certificate है वो एक से दो घंटे के अंदर यहाँ पर आपका आ जाता है, वरना आप नेक्स्ट डे आपका यहाँ पर income certificate है जो वो यहाँ पर बनकर आ जाएगा। आप नेक्स्ट डे अपनी जो आईडी है वो लॉगिन करके आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए हम दोबारा से एक दो घंटे बाद आपको लॉगिन करके यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने दोबारा से इसे लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर हमारा income certificate का रेफरेंस नंबर है और ये सबमिशन डेट चार चार दो हज़ार चौबीस है। तो यहाँ पर आप करंट स्टेटस देख सकते हैं कि यहाँ पर करंट स्टेटस के अंदर डिलीवर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इस ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आपका income certificate यहाँ पर बन चुका है तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके जो income certificate का जो सारी डिटेल है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आओगे तो आपको यहाँ पर सिस्टम टास्क के अंदर आपका जो income certificate है वो यहाँ पर आपका आ जाएगा। यहाँ पर आपको डिलीवर्ड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर income certificate वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जो कि आपका इशू डॉक्यूमेंट के अंदर आपका income certificate आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आपको एक पीडीएफ डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो वो आपको उससे पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही पीडीएफ आपकी डाउनलोड हो जाएगी तो आपके सामने आपका income certificate है जो वो आपका यहाँ पर आ जाएगा। ये आपका income certificate है वो यहाँ पर तैयार हो चुका है। ये जो वैलिड फॉर 2024 से 25 से यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, मतलब ये आपका यहाँ पर income certificate है जो यहाँ पर रेडी हो चुका है। इस वाले पेज को आप प्रिंट करके अपने पास रख सकते हैं और आप इसे कहीं भी income certificate जहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है वहाँ पर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस तरह अपनी income certificate को घर बैठे ही आप अपने लैपटॉप या मोबाइल से आप यहाँ पर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको इसमें कोई भी क्वेरी लगती है या फिर आपको इसमें कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका आंसर करने की पूरी कोशिश करूँगा। जय हिंद।